हेलो एवरीवन, मैं रोहित कुशवाहा स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपने चैनल skvclassses में। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि आपको होने वाला है सामाजिक विज्ञान से प्यार। तो आज हम पढ़ने वाले हैं geography का अध्याय छः, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं खाद्य सुरक्षा के बारे में और मत्स्य पालन के बारे में, यानी जो मछली पालन होता है उसके बारे में आज पढ़ने वाले हैं। यह यह इस चैप्टर का जो थर्ड लेक्चर है, इसके पहले इसके पहले दो लेक्चर कंप्लीट हो चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, पहले जाकर वो देख लीजिए। चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो हम प्रमुख खाद्य फसलों के बारे में पढ़ रहे थे, उसमें हमने चावल और गेहूं देख लिया था। अब हम पढ़ने वाले हैं मक्का के बारे में। मक्का एक मोटा अनाज है, इसका उपयोग खाने और चारे दोनों के चारे के चारा, यहाँ पे चारा होना चाहिए था, चारा होना चाहिए था, यानी कि मक्का एक मोटा अनाज है, इसका उपयोग खाने और चारा दोनों के लिए होता है। मक्का 50 सेंटी सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में उगाया जाता है तथा कम वर्षा वाले क्षेत्रों में सिंचाई के मदद से यह फसल उगाया जाता है। यानी जो मक्का अगर बात किया जाएगा, मक्का जो है वो मोटे अनाज की श्रेणी में आता है और जो इसका उपयोग है वो खाने के रूप में भी होता है और चारे के लिए भी होता है। जितने भी मवेशी हैं, मुर्गियां हैं, उन सब के जो चारा है उन उनके लिए मक्का का उपयोग होता है। इसके लिए कितना लगभग वर्षा की जरूरत होती है, तो लगभग 50 डिग्री सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले जितने भी क्षेत्र हैं उन सब में मक्का की खेती होती है। और जहाँ पे इतनी वर्षा नहीं हो पाती है तो उन्हें सिंचाई की सहायता से इन फसलों को, मक्का फसल को उगाया जा सकता है। मोटे अनाज, भारत में उगाने उगाए जाने वाले मोटे अनाजों में ज्वार, बाजरा और रागी प्रमुख हैं। 18 सेंटीग्रेड से 32 सेंटीग्रेड औसत मासिक तापमान इसके उत्पादन के लिए उपयुक्त है। इसके लिए लगभग 30 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। यानी भारत में जो मोटे अनाज हैं उनमें कौन कौन से होती है, कौन कौन है, ज्वार, बाजरा, मक्का, रागी, ये ये भी जो फसलें हैं वो मोटे अनाज की श्रेणी में आते हैं। इनके लगभग कितना मासिक मतलब तापमान चाहिए, लगभग 18 सेंटीग्रेड से लेकर 32 सेंटीग्रेड मासिक तापमान इसके लिए ज़रूरत होती है। और इसके लिए वर्षा कितनी आवश्यकता होती है, तो आवश्यकता जो 30 सेंटीमीटर से लेकर 60 सेंटीमीटर वर्षा वर्षा होनी चाहिए। यानी मोटे अनाजों के उत्पादन के लिए इतना जलवायु होना चाहिए। अब देखते हैं दलहन फसलों के बारे में, जिनमें मुख्यतः दाल की फसल, जो भी दाल, जितने भी प्रकार की दाल हो जाएंगी, अरहर, अरहर हो जाएगा, मसूर हो जाएगा, ये या और भी प्रकार की जो जितनी दालें होंगे, इन सब यानी जिन जिनका उपयोग दाल के लिए किया जाता है वो सब दलहन फसलें आ जाएंगी। दलहन फसलों का मानवीय जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है। इन फसलों में मानव शरीर को प्रोटीन जैसे महत्वपूर्ण विटामिन की प्राप्ति होती है। यानी जितने भी दलहन फसल है उनमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है।
इनमें स, इनमें अनेक फसलें आ जाएंगी। सबसे पहले देखते हैं मूंगफली के बारे में। इसके पहले हमने देखिए खाद्य फसल पढ़ा। खाद्य फसल में अनेक प्रकार के फसल देखा, चावल देखा, गेहूं देखा, मक्का देखा और मोटे अनाज, जितने भी ये सब खाद्य फसल हैं। उसके बाद से हम दलहन फसल देखने वाले हैं। दलहन फसल में सबसे पहले मूंगफली देखते हैं। भारत का सबसे महत्वपूर्ण तिलहन फसल है। इसके प्रमुख उत्पादक राज्यों में आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, गुजरात और महाराष्ट्र है। ये राज्य देश के कुल उत्पादन का लगभग पचासी प्रतिशत खाद्य तेल पैदा करते हैं। यानी जो मूंगफली है जो है वो सबसे ज़्यादा ये तिलहन तिलहन फसल की श्रेणी में आता है। और ये सबसे ज़्यादा कहाँ उगता है? तो सबसे ज़्यादा गुजरात में मूंगफली को उगाया जाता है। और, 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 और भी स्टेट हैं जैसे में कि आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक और महाराष्ट्र जैसे स्टेट भी, इन स्टेट में भी दलहन फसल का उगाया, दलहन फसल उगाया जाता है। अब देखते हैं रेशेदार फसल के बारे में, यानी जिनका जिन, जिनसे रेशा निकाला जाता है और कपड़ों के निर्माण में इनका उपयोग किया जाता है। कपास और जूट भारत के दो प्रमुख रेशेदार फसल हैं। कपास और उष्ण और उपोष्ण जलवायु की फसल है। यह खरीफ की फसल है। कपास की फसल को तैयार होने में छः से आठ महीने लगते हैं। फसल को तैयार होने के समय खुला मौसम आवश्यक है। इस इससे कपास में चमक बनी रहती है। यानी जो कपास की जो फसल है या रेशेदार फसल, वो वो कौन से फसल की श्रेणी में आता है? तो खरीफ फसल की श्रेणी में आता है। यानी कि यह ग्रीष्म ऋतु में उगाया जाता है। कपास जो है वो उपोष्ण जलवायु यानी गर, गर्म जलवायु की आवश्यकता होती है, या खरीफ फसल की श्रेणी में आता है। और कपास के जो तैयार होने में लगभग कितना समय लगता है? तो छः से लेकर आठ महीना तक लगता है। फसल को तैयार होने के लिए खुला मौसम की आवश्यकता होती है ताकि जो कपास में चमक बढ़ सके। और सब अगर पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा कपास का उत्पादन कहाँ होता है भारत में, तो भारत में सबसे ज़्यादा कपास का उत्पादन महाराष्ट्र राज्य में होता है। यानी महाराष्ट्र पहले स्थान पर है कपास उत्पादन में। अब देखते हैं जूट और पटसन। उस उष्णार्द्र जलवायु की फसल है। जूट फसल को तैयार होने में आठ से दस महीने तक समय लगता है। यानी जो जूट है जिसे पटसन पटसन भी कहते हैं, उसको तैयार होने में लगभग कितना आठ से लेकर दस महीना तक लगता है। और इसके लिए उष्णार्द्र जलवायु की भी जरूरत होती है, यानी गर्म जलवायु की जरूरत होती है। अब देखते हैं पेय फसलों के बारे में। हमने देखा खाद्य फसल, खाद्य फसल में अनेक प्रकार की फसल देखा। फिर हमने देखा दलहन फसलों के बारे में, जिसमें दालों के बारे में हमने देखा। फिर उसके बाद से रेशेदार फसलों को देखा। अब देखते हैं पेय फसलों के बारे में, यानी जिनका उपयोग पीने के लिए होता है। जैसे चाय और कहवा महत्वपूर्ण पेय फसलें हैं। भारत में चाय एक विशिष्ट रोपण फसल है। चाय की उपज के लिए 20 सेंटीग्रेड से 30 सेंटीग्रेड तापमान आदर्श है।
150 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा इसके लिए उपयुक्त है। यानी जो पेय फसल है उसमें कौन-कौन से आ जाएंगे, चाय और कहवा आ जाते, कहवा जैसे फसल आ जाते हैं। इनके लिए लगभग कितना जो तापमान चाहिए, उसके लिए 20 सेंटीग्रेड से लेकर 30 सेंटीग्रेड तापमान चाहिए और 150 से लेकर 200, 200 सेंटीमीटर वार्षिक औसत, वार्षिक औसत वर्षा इनके लिए उपयुक्त है। और ऐसी जलवायु असम और मेघालय जैसे क्षेत्रों में ज़्यादा मिलती है। इसी कारण जो चाय का सबसे ज़्यादा उत्पादक राज्य है वो असम है, क्योंकि उसके लिए वहाँ पे उपयुक्त जलवायु उपलब्ध है। अब देखते हैं कहवा के बारे में। कहवा भारत की दूसरी महत्वपूर्ण पेय फसल है। इसकी खेती के लिए उष्ण जलवायु दशाएं आवश्यक होती है। कहवा की उपज के लिए 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तथा 150 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा चाहिए। <coughs> यानी जो कहवा फसल है वो भी पेय फसल के अंतर्गत आता है और ये जो है वो पीने में यानी कि पेय फसलों में ये इसका दूसरा स्थान है। इसकी खेती के लिए गर्म जलवायु की आवश्यकता होती है और कहवा की जो है उपज के लिए तापमान लगभग कितना चाहिए, 15 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 28 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच तापमान चाहिए। और कितने इसमें वर्षा चाहिए, तो 150 सेंटीमीटर से लेकर 200 सेंटीमीटर अगर यहाँ पे अगर वर्षा होती है तो इस, इस प्रकार के फसल को उगाया जा सकता है। अब देखते हैं कि हमने अनेक प्रकार की फसलों को देख चुका। अब देखते हैं खाद्य सुरक्षा, यानी खाद्य फसलों को, खाद्य मतलब खाद्यान्नों को कैसे सुरक्षित किया जा सकता है। पिछले 50 वर्षों में देश में खाद्यान्न के उत्पादन में गुणवत्ता बढ़ोतरी हुई है। इसकी अवधि में जनसंख्या में उन्नीस सौ इक्यावन में छत्तीस दशमलव एक जीरो करोड़ थी, जो 2001 में बढ़कर एक सौ दो दशमलव सात जीरो करोड़ हो गई है। यानी जो अगर प-, अगर देखा जाएगा आज़ादी के बाद, यानी 50 वर्षों का अगर अंतराल देखा जाएगा तो जो है वो खाद्य फसलों की, जो खाद्यान्न फसलों की जो गुणवत्ता है उसमें बढ़ोतरी हुई है। इन परिस्थितियों में कृषि वैज्ञानिकों का एवं कृषि वैज्ञानिकों का यह दायित्व बन जाता है कि अपने एक अरब से भी अधिक लोगों को भूख मिटाने के लिए ऐसी कृषि तकनीक को उपयोग किया जा, जाए जो पर्यावरण के दृष्टि से सतत पोषणीय हो। यानी कि जो भारत की जो जनसंख्या बढ़ती जा रही है उस और, और भूमि जो उतना सीमित ही है, तो कम भूमि में ही ज़्यादा उत्पादन करने के लिए वैज्ञानिकों ने अनेक, अनेक तरीके अपनाए हैं, जिन्हें वैज्ञानिक तरीकों से अगर खेती किया जाता है तो कम, कम क्षेत्रों में ही अधिक उत्पादन किया जा सकता है।
अब देखते हैं मत्स्य पालन के बारे में, यानी मछली पालन के बारे में। मछली मनुष्य का एक महत्वपूर्ण खाद्य पदार्थ है। इससे मानव के शरीर को प्रचुर मात्रा में प्रोटीन की आपूर्ति होती है। यानी जो मत्स्य पालन है, जो मछलियां हैं वह किसकी स्रोत होती हैं, तो प्रोटीन का स्रोत होती हैं। मत्स्य पालन दो प्रकार के होते हैं, समुद्री जल यानी खारे पानी में और स्वच्छ जल का। यानी जो मत्स्य पालन है वो दो प्रकार का होता है, ये एक, एक तो समुद्र में और दूसरा या खुद जैसे तालाबों में जो किसान छोट जो किसान होते हैं वो छोटे-छोटे तालाब बनाकर उसमें मछली पालन करते हैं, वो यानी स्वच्छ जल में। पहले प्रकार के मत्स्य पालन में समुद्री तटीय क्षेत्रों में मछलियां पकड़ी जाती हैं, जबकि दूसरे प्रकार की जो, जो मत्स्य पालन है उसमें जो किसान जो है वो गड्ढा बनाकर यानी तालाब बनाकर उसमें मछली पालन करते हैं और उसके लिए उपयुक्त चारा देते हैं और उन्हें निकाल और उन्हें निकाल कर बेच देते हैं और इस प्रकार से वो अपना जीवन निर्वाह करते हैं। इसी के साथ ये आपका यह चैप्टर खत्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।